नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राष्ट्रीय रैंकिंग में Bihar का शेखपुरा जिला फिर से आगे। जाति गणना के पहले चरण का काम लगभग पूरा। Bihar ने रणजी में मेघालय को हराकर फाइनल का टिकट कटाया। राज्यपाल फागू चौहान ने विश्वविद्यालयों को दिया टास्क। जातीय गणना की प्रगति रिपोर्ट का पहला डाटा आया सामने। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राष्ट्रीय रैंकिंग में Bihar का शेखपुरा जिला फिर से आगे। नीति आयोग के द्वारा नवंबर 2022 की देश भर के 112 आकांक्षी जिलों की ताजा रैंकिंग जारी की गई, जिसमें Bihar के शेखपुरा जिले को फिर से शिक्षा व्यवस्था में प्रथम स्थान मिला है। वहीं इस सूची में Bihar के शेखपुरा के अलावा 12 और जिले शामिल हैं, जिनमें कटिहार, अररिया, खगड़िया, बेगूसराय, बांका, औरंगाबाद, पूर्णिया, गया, जमुई, नवादा और मुजफ्फरपुर जिला शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य उन जिलों का समग्र विकास करना है जो नक्सली हिंसा प्रभावित या सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े हो, ताकि वे जिले भी विकास के मामले में दूसरे जिले के बराबर खड़े हो सके। वहीं शेखपुरा के टॉप आने पर डीपीओ रवि शास्त्री के द्वारा इस कार्य को सुखद परिणाम बताया गया है। मालूम हो कि शेखपुरा पिछले छह महीने से शिक्षा के क्षेत्र में पहले स्थान पर है। Ayush Homeopathic व Tibbi कॉलेजों में एडमिशन के लिए चॉइस फिलिंग 26 जनवरी तक। वैसे इच्छुक छात्र जो bachelor of Ayurveda medicine and surgery, bachelor of homeopathic medicine and surgery व bachelor of Unani medicine and surgery में एडमिशन लेना चाहते हैं, यह खबर उनके लिए है। बता दें कि Bihar संयुक्त प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा पार्षद के द्वारा बीते दिन इन तीनों विषयों में एडमिशन के लिए मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया। बता दें कि मेरिट लिस्ट के अनुसार तीनों कोर्स में एडमिशन के इच्छुक स्टूडेंट्स 21 से 26 जनवरी तक चॉइस फिलिंग व लॉकिंग कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फर्स्ट राउंड का प्रोविजनल रिजल्ट 30 जनवरी को जारी किया जाएगा, जिसके तहत 31 जनवरी से 2 फरवरी तक एडमिशन लिया जा सकता है। वहीं दूसरे राउंड का प्रोविजनल रिजल्ट 7 फरवरी को जारी किया जाएगा, जिसके तहत 8 फरवरी से 9 फरवरी तक एडमिशन लिया जा सकता है। Bihar ने रणजी में मेघालय को हराकर फाइनल का टिकट कटाया। Bihar ने रणजी ट्रॉफी प्लेट ग्रुप में मेघालय को 302 रनों से हराकर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। इसके साथ ही Bihar ने अगले सत्र में एलिट ग्रुप में खेलने के लिए अर्हता हासिल कर ली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब फाइनल मुकाबला 25 जनवरी से खेला जाएगा। मालूम हो कि Bihar ने मेघालय के खिलाफ खेलते हुए पहली पारी में 428 रन और दूसरी पारी में एक रन बनाए थे। वहीं मेघालय ने पहली पारी में एक व दूसरी पारी में एक रन बनाए, जिसके बाद मैच के चौथे व अंतिम दिन चार सौ उनसठ रनों का पीछा करते हुए मेघालय की टीम एक सौ छप्पन रन पर ऑल आउट हो गई और इस तरह Bihar ने इस मुकाबले को 302 रन से अपने नाम कर लिया।
जातीय गणना की प्रगति रिपोर्ट का पहला डाटा आया सामने। बीते दिन शुक्रवार को डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा जातीय गणना में प्रगति की समीक्षा की गई। इस दौरान यह बताया गया कि जिले में सर्वेक्षित परिवारों की संख्या तेरह लाख संतानवे हजार चार सौ चौरासी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिला प्रशासन के द्वारा बताया गया कि जिले में परिवारों की प्रारंभिक अनुमानित संख्या बीस दशमलव शून्य छह लाख मानी गई थी, लेकिन यह संख्या अनुमान से पांच लाख कम निकली और अब गणना में एक दिन ही शेष रह गया है और अब तक परिवारों की संख्या तेरह दशमलव नौ सात लाख के करीब पहुंच चुकी है। तो नए अनुमान के अनुसार जिले में सर्वेक्षित परिवारों की संख्या पंद्रह लाख से ज्यादा पार नहीं करेगी। राज्यपाल फागू चौहान ने विश्वविद्यालयों को दिया टास्क। बीते दिन राज्यपाल सह कुलाधिपति फागू चौहान के द्वारा सभी कुलपतियों के साथ विश्वविद्यालय के कार्यों और उनके साथ पहले की गई बैठकों में दिए गए निर्देश की समीक्षा की गई। इस दौरान फागू चौहान के द्वारा कुलपतियों को निर्देश दे दिया गया कि वे किसी भी हाल में विश्वविद्यालयों का सत्र नियमित करें, क्योंकि सत्र के अनियमितता होने से छात्र छात्राओं को कई तरह की परेशानी झेलनी पड़ती है। राज्यपाल ने कहा कि हमारा मूल उद्देश्य यह होना चाहिए कि विद्यार्थियों को किसी प्रकार की कठिनाई का सामना न करना पड़े। इसके साथ उन्होंने कहा कि परिणाम घोषित होने के बाद प्रमाण पत्र रोके रखने का कोई मतलब नहीं बनता है, इसलिए विद्यार्थियों को शीघ्र सर्टिफिकेट उपलब्ध करवाएं। शिक्षा मंत्री ने नीतीश कुमार के शिक्षा मॉडल के लिए कही ये बात। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शिक्षा मॉडल को सही बताया गया। उन्होंने कहा कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा शिक्षा में सुधार के लिए जो भी कदम उठाए गए हैं वह बिल्कुल सही है, उससे छात्र छात्राएं विद्यालय की तरफ आकर्षित हुए। उन्होंने कहा कि भविष्य में शिक्षा प्रदान करने के लिए कुछ नवीन और नवाचारी तथा प्रोफेशनल लोगों को भी शामिल किया जाएगा। शिक्षा विभाग की तरफ से राज्य के बच्चे बच्चियों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने तथा विद्यालय की ओर आकर्षित करने के लिए रोज नए विचार किए जा रहे हैं। प्रदेश के स्कूलों में नामांकन अनुपात का बढ़ना संकेत देता है कि Bihar के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए नीतीश कुमार के द्वारा बनाया गया मॉडल बिल्कुल सही है। पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम को लेकर पटना हाई कोर्ट ने की सुनवाई। पटना हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस संजय करोल और जस्टिस पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा अनुसूचित जाति के छात्रों को केंद्र सरकार की पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम का लाभ नहीं दिए जाने को लेकर राजीव कुमार और अन्य की ओर से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट के द्वारा केंद्रीय सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय के सचिव सहित राज्य के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव, एससी एवं एसटी कल्याण विभाग के प्रधान सचिव से छह हफ्ते के अंदर इसका जवाब मांगा है। वहीं अब इस मामले पर अगली सुनवाई कोर्ट के द्वारा 23 मार्च 2023 को की जाएगी। जाति गणना के पहले चरण का काम लगभग पूरा। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जाति आधारित गणना के तहत पहले चरण में घरों को नंबर देने का काम संतानवे से अंठानवे प्रतिशत तक पूरा हो चुका है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज जाति गणना के पहले चरण का अंतिम दिन है, जिसके बाद अब सोमवार से जाति आधारित गणना के तहत जाति एवं अन्य जानकारी हासिल करने का काम विधिवत तरीके से आरंभ होने की उम्मीद की जा रही है। जाति आधारित गणना के पहले चरण का काम किस तरह से किया जा रहा है, इसकी मॉनिटरिंग के लिए सामान्य प्रशासन विभाग के अधिकारी एवं पदाधिकारी गली गली घूम रहे हैं और जो अधिकारी जहां जा रहे हैं वहां वह घरों को दिए गए नंबर के समीप खड़े होकर अपनी तस्वीर लेते हैं और उसे अपने ऊपर के मॉनिटरिंग तंत्र को भेज रहे हैं। Vande bharat पर फिर Bihar के इस स्टेशन के पास फेंके गए पत्थर। कुछ दिनों पहले ही Vande bharat एक्सप्रेस पर पथराव किए जाने की सूचना मिली थी। वहीं एक बार फिर इस घटनाक्रम को दोहराया गया है। बता दें कि ट्रेन शुरू होने के बाद यह चौथी बार है जब ट्रेन पर पत्थर फेंका गया है। मिली जानकारी के अनुसार चौथी बार इस ट्रेन पर पत्थर बंगाल के दालकोला से Bihar के तेलता स्टेशन के बीच के एम एक सौ अठारह से 122 की बीच पथराव की गई, जिसमें बोगी संख्या सी सिक्स खिड़की का शीशा टूट गया। फिलहाल अभी कटिहार के बलरामपुर थाना क्षेत्र से जुड़े इस घटना में पुलिस की टीम के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है। Bihar Congress Political Affairs Committee का हुआ गठन। बीते दिन राष्ट्रीय महासचिव और सांसद केसी वेणुगोपाल के द्वारा Bihar प्रदेश पार्टी संगठन की राजनीतिक मामलों के लिए गठन की गई कमेटी को लेकर अधिसूचना जारी की गई। बता दें कि इस कमेटी की गठन को लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा सहमति दे दी गई है। वहीं इस पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी में 24 वरिष्ठ नेताओं को शामिल किया गया है, जिसमें 10 विशेष आमंत्रित सदस्य हैं। वहीं इस कमेटी में सबसे ज्यादा मुस्लिम नेताओं को तरजीह दिया गया है। बता दें कि इस कमेटी में 8 से ज्यादा मुस्लिम नेताओं को जगह दी गई है, जिससे यह अनुमान लगाया जा रहा है कि Bihar में कांग्रेस सवर्ण मुस्लिम वोट बैंकों को साधने की कोशिश कर रहा है। केंद्रीय मंत्री के बेटे हुए ठगी के शिकार। केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के बेटे अर्जित शाश्वत चौबे ठगी के शिकार हो गए। बता दें कि आरोपी ने गाड़ियों की नीलामी की बात कहकर खुद को कस्टम इंस्पेक्टर राहुल कुमार के रूप में परिचय करवा के अर्जित शाश्वत चौबे को डीएसपी से बात कराई और फॉर्च्यूनर गाड़ी पसंद करवाने के बाद रजिस्ट्रेशन के नाम पर चौदह प्रतिशत यानी कि आठ लाख उनतीस हजार दो सौ रुपए अपने खाते में मंगवा लिया। इस बात का खुलासा तब हुआ जब आरोपी गाड़ी और गाड़ी के दस्तावेज ट्रांसफर के कागजात लेकर आने की बात को कहकर नहीं पहुंचा और ना ही फोन उठाया, जिसके बाद अर्जित शाश्वत चौबे के द्वारा धोखाधड़ी समेत अन्य आरोप में सजौर थाने में केस दर्ज कराया गया। फिलहाल पुलिस इस आरोपी की खोज में जुटी हुई है। ट्रक के तहखाने से डेढ़ करोड़ की शराब बरामद। Bihar में शराबबंदी है, लेकिन फिर भी आए दिन यहां शराब की खेप बरामद की जाती है। ताजा मामला Bihar के छपरा का है, जहां भेल्दी पुलिस और मद्य निषेध की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर राजस्थान नंबर ट्रक में छापेमारी की गई और भारी मात्रा में राजस्थान निर्मित इंपीरियल ब्लू नामक अंग्रेजी शराब की खेप बरामद की गई। मिली जानकारी के अनुसार छापेमारी में ट्रक में बनाए गए विशेष तहखाने से कुल दस लीटर शराब बरामद की गई है, जिसकी कीमत एक दशमलव पांच करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही है। वहीं इस दौरान पुलिस और मद्य निषेध विभाग की टीम के द्वारा तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिससे फिलहाल पूछताछ की जा रही है।
खाद की किल्लत पर राज्य सरकार का केंद्र सरकार पर आरोप। Bihar के किसान यूरिया की किल्लत से परेशान है, तो वहीं दूसरी ओर इस पर फिर से राजनीति शुरू हो गई है। बता दें कि राज्य सरकार के कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत के द्वारा एक बार फिर खाद की किल्लत को लेकर केंद्र सरकार पर आरोप लगाया गया है। उन्होंने कहा कि राज्य को 20 जनवरी तक स्वीकृत यूरिया का उन्यासी फीसदी ही दिया गया, यानी कि राज्य को इक्कीस फीसदी यूरिया कम मिला। बता दें कि Bihar को रबी सीजन में दस लाख तीस हजार मीट्रिक टन यूरिया स्वीकृत हुई थी, लेकिन अक्टूबर से 20 जनवरी तक राज्य को केवल इक्यासी हजार पांच सौ संतानवे मीट्रिक टन ही यूरिया उपलब्ध कराया गया। पटना आ रहे हैं केंद्रीय मंत्री Amit shah. केंद्रीय मंत्री Amit shah आगामी 22 फरवरी Bihar की राजधानी पटना एक दिवसीय दौरे पर आ रहे हैं। बता, बता दें कि इस दौरान वे किसान नेता सहजानंद सरस्वती की जयंती को लेकर पटना के ज्ञान भवन में आयोजित किए गए कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में भाग लेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Amit shah का चार महीने में Bihar का उनका यह तीसरा दौरा है। इससे पहले वे 23 व 24 सितंबर 2022 को सीमांचल के किशनगंज और पूर्णिया आए थे और उसके बाद 12 अक्टूबर को छपरा के सिताब दियारा पहुंचे थे। वहीं उनके इस बार के दौरे को लेकर ऐसा माना जा रहा है कि उनका यह दौरा 2024 लोकसभा चुनाव के लिए काफी अहम होने वाला है। इसी दौरे के दौरान वे 2024 लोकसभा चुनाव के लिए पूरे Bihar को संदेश देंगे। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुमारी संजना, रंजीत मिश्रा, प्रिंस कुमार पीयूष, रवि कुमार राम, जीवनाथ मंडल, अशोक कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद नदीम उद्दीन, शंकर मुखिया, मोहम्मद सकीर हुसैन, सूरज कुमार, उमेश ऋषिदेव, अकबर हुसैन, विकी गुप्ता, मुटुर रंगीला। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, विश्वविद्यालयों को सत्र में अनियमितता को ठीक करने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।